इंडिया में पॉपुलर कंपनियों की सबसे तेज़ चलने वाली गाड़ी कौन सी है? तो आज मैं आपको 10 कंपनी की 10 कारें बताऊंगा जो कि उस कंपनी की वो कार तेज़ चलती है। ToplistProvider हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें नई नई वीडियो देखने के लिए। MG MG कंपनी की इंडिया में जो फास्ट कार है वो MG क्लस्टर है। क्लस्टर एसयूवी गाड़ी है और गाड़ी की टॉप स्पीड है 200 किलोमीटर प्रति घंटा के आसपास की। इस गाड़ी में दो डीजल इंजन का ऑप्शन मिलता है, लेकिन ज़्यादा speed twin turbo diesel engine वाले की है। वैसे तो सेम सीसी का ही इंजन मिलता है, एक में एक में टर्बो सिंगल मिलती, दूसरे इंजन में डबल टर्बो मिलती है, जो कि ये वाला इंजन है ट्विन टर्बो डीजल इंजन, जिसकी पावर है टू एटीन बी की और फोर एट्टी एन एम का टॉर्क जनरेट करता है। इसमें सिर्फ ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन मिलता है और गाड़ी की कीमत तैंतीस लाख अट्ठानवे हज़ार रुपये से शुरू होती है। फिर एक किया किया कंपनी की सबसे फास्ट कार किया सेल्टोस है। ये एसयूवी गाड़ी है और इस गाड़ी की टॉप स्पीड 170 से लेकर 180 किलोमीटर प्रति घंटा तक के आसपास की है। इस गाड़ी में दो पेट्रोल इंजन का और एक डीजल का इंजन का ऑप्शन मिलता है, लेकिन जो ज़्यादा स्पीड है 1.4 लीटर टर्बोचार्ज्ड पेट्रोल इंजन वाले की है, जो कि 140 पीएस की पावर जनरेट करता है और 242 एनएम का टॉर्क। इस इंजन में ऑटोमेटिक और मैनुअल दोनों ट्रांसमिशन का ऑप्शन और इसकी जो कीमत है पंद्रह लाख पैंसठ हज़ार रुपये से शुरू होती है इस वेरिएंट की, जिसमें टर्बो पेट्रोल इंजन मिलता है। फिर Toyota Toyota कंपनी की इंडिया में जो फास्ट कार है वो फॉर्चूनर है। फॉर्चूनर में फॉर्चूनर लेजेंडर है कि टॉप स्पीड 190 किलोमीटर प्रति घंटा से भी ज़्यादा की है। इसमें एक ही डीजल इंजन का ऑप्शन मिलता है, जबकि फॉर्चूनर में डीजल और पेट्रोल दोनों इंजनों का ऑप्शन, लेकिन लेजेंडर में सिर्फ 2.8 लीटर टर्बो डीजल इंजन मिलता है, जिसकी पावर है 204 पीएस की और 500 एनएम का टॉर्क जनरेट करता है ये इंजन और ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन मिलता है और गाड़ी की कीमत सैंतीस लाख अट्ठावन हज़ार रुपये की। Ford Ford कंपनी की सबसे तेज चलने वाली एंडेवर है। एंडेवर एसयूवी गाड़ी है और गाड़ी की टॉप स्पीड 180 किलोमीटर प्रति घंटे के आसपास की है। इसमें एक ही डीजल इंजन मिलता है, two litre four cylinder turbo diesel engine, जिसकी पावर 170 पीएस की और 420 एनएम का टॉर्क जनरेट करता है। ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन में ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन में ये गाड़ी मिलती है और गाड़ी की कीमत उनतीस लाख निन्यानवे हज़ार रुपये से शुरू होती है। Renault Renault कंपनी की तेज़ चलने वाली गाड़ी जो है डस्टर है। डस्टर एसयूवी गाड़ी है और गाड़ी की टॉप स्पीड 170 से लेकर 180 किलोमीटर प्रति घंटा के आसपास की। इस गाड़ी में दो पेट्रोल इंजन का ऑप्शन मिलता है, लेकिन ज़्यादा जो टॉप स्पीड है 1.3 लीटर टर्बो पेट्रोल इंजन की है, जिसकी पावर है 156 पीएस की और 254 एनएम का टॉर्क जनरेट करता है। गाड़ी में दोनों ट्रांसमिशन का ऑप्शन और गाड़ी की कीमत दस लाख नवासी हज़ार रुपये से शुरू होती है इस टर्बो वेरिएंट की।
Mahindra Mahindra कंपनी की सबसे तेज़ चलने वाली गाड़ी है X U V five double O. इसकी टॉप स्पीड है 185 किलोमीटर प्रति घंटा से भी ज़्यादा की। इसमें एक ही इंजन का ऑप्शन मिलता है डीजल का, जो कि 2.2 लीटर डीजल इंजन है। 155 पीएस की पावर और 360 एनएम का टॉर्क जनरेट करता है। गाड़ी में सिर्फ मैनुअल ट्रांसमिशन मिलता है, लेकिन अब तो इसमें ऑटोमेटिक भी मिलता है। और गाड़ी के एक शोरूम कीमत तेरह लाख तिरासी हज़ार रुपये से शुरू होती है। Tata Tata कंपनी की सबसे फास्ट कार हैरियर है। हैरियर एसयूवी गाड़ी है और गाड़ी की टॉप स्पीड 180 किलोमीटर प्रति घंटा से भी ज़्यादा की। इसमें भी एक ही इंजन का ऑप्शन, वो भी डीजल का, टू लीटर डीजल इंजन, जो कि 170 पीएस की पावर और 350 एनएम का टॉर्क जनरेट करता है। गाड़ी में ऑटोमेटिक और मैनुअल दोनों ट्रांसमिशन का ऑप्शन और गाड़ी की कीमत तेरह लाख निन्यानवे हज़ार रुपये से शुरू होती है। Honda Honda कंपनी की सबसे तेज़ चलने वाली गाड़ी सिविक है और ये सिडान कार है और गाड़ी की टॉप स्पीड 200 से 210 किलोमीटर प्रति घंटा से भी ज़्यादा की, यानी ये गाड़ी 200 से 200 किलोमीटर प्रति घंटा से भी ज़्यादा की रफ्तार पकड़ती है। इसमें एक पेट्रोल इंजन और एक डीजल का इंजन मिलता है, लेकिन ज़्यादा जो टॉप स्पीड है वो 1.8 लीटर पेट्रोल इंजन की है, जो कि 140 पीएस की पावर और 174 एनएम का टॉर्क जनरेट करता है। ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन में गाड़ी की कीमत है सत्रह लाख तिरानवे हज़ार रुपये से शुरू होती है। Hyundai Hyundai कंपनी की सबसे तेज़ चलने वाली गाड़ी वरना है। वरना सिडान कार है और गाड़ी की टॉप स्पीड 240 किलोमीटर प्रति घंटा के आसपास की है। इस गाड़ी में दो पेट्रोल इंजन और एक डीजल इंजन का ऑप्शन मिलता है, लेकिन ज़्यादा जो स्पीड है 1.5 लीटर डीजल इंजन की है, जो कि 115 पीएस की पावर और 250 एनएम का टॉर्क जनरेट करता है। दोनों ट्रांसमिशन में गाड़ी की कीमत दस लाख पिचहत्तर हज़ार रुपये से शुरू होती है। Maruti Maruti कंपनी की सबसे तेज़ चलने वाली गाड़ी है सियाज। सियाज सिडान कार है और गाड़ी की टॉप स्पीड 190 किलोमीटर प्रति घंटा की। इस गाड़ी में एक ही इंजन का ऑप्शन, वो भी पेट्रोल का, 1.5 litre mild hybrid power train engine मिलता है, जो कि 105 पीएस और 138 एनएम का टॉर्क जनरेट करता है। गाड़ी में ऑटोमेटिक और मैनुअल दोनों ट्रांसमिशन का ऑप्शन। गाड़ी की कीमत आठ लाख बयालीस हज़ार रुपये से शुरू होती है। तो मैंने आपको 10 कारें बताई हैं जो कि 10 कंपनियों की सबसे फास्ट कारें यही हैं जो जो मैंने आपको बताई हैं। आपको इनमें से कौन सी कार सबसे बेस्ट लगती है या आपके हिसाब से इस कंपनी की ये कार सबसे तेज़ चलने वाली है?